नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। हम हर बार की तरह इस बार भी एक नया वीडियो लेकर आप सभी के सामने आ चुके हैं। फ्रेंड्स, ये है खिरकिया घाट, जो कि बनारस का सबसे आधुनिक, सबसे प्राचीन और सबसे खूबसूरत घाट और Model ghat में से एक है। फ्रेंड्स, ये Model ghat प्रधानमंत्री जी के निर्देश के अनुसार ही बना है। और आप सभी को बता दें, ये हमारे देश का पहला ऐसा घाट है जो कि जल थल नभ तीनों जगहों से यानी तीनों स्थानों से मिल रहा है। यानी यहाँ पर आप सभी हेलीकॉप्टर की सहायता से भी उतर सकेंगे। साथ ही साथ गंगा जी में जो जल है उस जल के सहारे नाव से भी यहाँ पे आ सकेंगे। साथ ही साथ मोटरसाइकिल या फिर फोर व्हीलर से भी यहाँ पे आसानी से आ सकते हैं। आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी सुविधाएँ लैस की जा रही हैं। साथ ही साथ यहाँ पे पेड़ पौधों का भी अच्छे से ख्याल रखा गया है, जो कि आप सभी को किसी भी घाट पर नहीं देखने को मिलेगा, यानी बीचों बीच नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले सीएनजी स्टेशन देखने को मिल जाएगा। और आप सभी को जानकारी के अनुसार बता दें कि यह घाट लगभग 33 करोड़ के लागत के बाद बन सका है और यहाँ पर अभी भी वर्क चल रहा है। प्रधानमंत्री जी यहाँ पर आ चुके हैं और इनोग्रेट भी कर दिया है। यहाँ पे नई खबर के अनुसार आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पे बड़ा सा तीन हाथ जोड़ता हुआ स्टैचू खड़ा किया गया है, यानी खाली हाथ यहाँ पे स्थापित किया जा रहा है, जो कि किसी भी घाट पे नहीं देखने को मिलेगा। यूँ कहें तो पूरे देश में ऐसा अलग तरह का स्टैचू नहीं देखने को मिलेगा। यानी घाटों पर आप सभी को बता दें कि हर रोज़ एक नई नई तकनीक लगाई जा रही है, आधुनिक घाट बनाया जा रहा है, Model ghat बनाया जा रहा है। यहाँ से आप सभी राजघाट का ब्रिज यानी Malviya bridge भी देख सकते हैं, जो कि एक समय में डफरीन पुल के नाम से जाना जाता था। यह अंग्रेज़ों द्वारा बनाया गया था, उसी के ठीक नीचे यह Model ghat का निर्माण हो चुका है। देखिए यहाँ पे तीन तीन हाथ लगाए गए हैं, जो कि हाथ जोड़े हुए हैं। यह प्रतीत है सूर्य नमस्कार का। आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पे किरान द्वारा स्थापित किया जा रहा है, जो कि लगभग तीन से चार टुकड़ों में लाया गया था और यहाँ पर लाने के बाद यहाँ पे जोड़ा जा रहा है। सभी मजदूर, मिस्त्री, कारीगर, ठेकेदार सभी लोग लगे हुए हैं इस घाट को Model ghat का रूप देने में। साथ ही साथ आप सभी देख सकते हैं कहीं-कहीं वर्क छूटा भी है। इस वीडियो में हम आपको बहुत ही लेटेस्ट वीडियो दिखाएंगे, साथ ही साथ ये बताएंगे कि क्या कुछ बन गया है, क्या कुछ बनने वाला है। फ्रेंड, जल्द से जल्द आप सभी सब्सक्राइब करके ही आगे बढ़ें और सपोर्ट ऐसे ही करते रहें। चलिए चलते हैं आगे। इस साइड देख सकते हैं कि यहाँ पर भी अभी वर्क नहीं हो सका है, यानी ये Khirkiya घाट के आगे का है। आप सभी देखिए, मैं आगे आप सभी को आके दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स। देखिए चारों तरफ का नज़ारा। यहाँ पर अभी गिट्टी, बालू और मिट्टी इधर उधर किया जा रहा है। सभी चीज आ चुके हैं। यहाँ पर आप सभी को बता दें कि स्ट्रक्चर बनाने का काम ज़ोरों पर है और साथ ही साथ यहाँ पर पत्थर भी ला दिए गए हैं पहले से ही। आप सभी देख सकते हैं, थोड़ा दूरी पे आप सभी को दिखाई दे रहा होगा। और ये है बरगद का पेड़, जो कि काफ़ी प्राचीन है। यहाँ पर एक कल भी देखने को मिल जाएगा। इसी की सहायता से यहाँ पे कारीगर पहले रहते थे और पानी वगैरह पीते थे और वर्क करते थे। यहाँ पे किरान लगा हुआ है, पत्थर तोड़ने का वर्क चल रहा है दोस्तों। ये Khirkiya घाट के बाद आप सभी को गोवर्धन घाट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ और भी कई अन्य घाटों का निर्माण शुरू कर दिया गया है। यहाँ पे पाइप भी लाया गया है। साथ ही साथ आप सभी को बता दें, यह जब पूरा घाट बन जाएगा तो लगभग हमारे बनारस में सौ घाटों के आसपास हो जाएगा, क्योंकि ये जो घाट बीच में बनाए जा रहे हैं, राजघाट से लेकर आदि केशव घाट तक बनाया जाएगा। यहाँ पे कई मठ और कई मंदिर देखने को मिल जाएंगे। सामने देख सकते हैं, यहाँ पर पहले से ही स्थापित कुछ लोगों ने अपना आवास बना लिया है और साथ ही साथ यहाँ पे मंदिर भी कई स्थापित कर दिए गए हैं। आप सभी का नज़र देख रहा होगा कि सामने से ही डफरिन ब्रिज, राजघाट का ब्रिज नज़र आ रहा है। आप सभी को बता दें, यह ब्रिज भी अब हटने वाला है, यानी एक्सपायरी डेट में तो जा ही चुका है, आप सभी को पता ही होगा। जब यह हट जाएगा तो एक इंटर मॉडल स्टेशन बनकर तैयार होगा। साथ ही साथ यहाँ पे एक ब्रिज भी बनाया जाएगा जो कि इसी ब्रिज के तर्ज पे होगा। सामने देख सकते हैं कि यह खिड़कियाँ घाट का नज़ारा है, जो कि दो तीन दिन से फ्रेंड्स यहाँ पे रोक लगी हुई है, यानी आप घूमने टहलने नहीं जा सकते क्योंकि यहाँ पे अभी वर्क चल रहा है, यानी पूरी तरीके से घाट तैयार नहीं हो सका है, तो उसी का काम चल रहा है। यहाँ पे राजघाट का यह ब्रिज के नीचे मैं खड़ा हूँ और आगे ले चल रहा हूँ सभी को, यानी राजघाट से लेकर Khirkiya घाट पूरी तरीके से बन रहा है, यानी काफ़ी लंबा घाट होगा। साथ ही साथ यहाँ पे कई ऐसे फीचर्स लगाए जाएंगे, कई कई ऐसे टेक्नोलॉजी होगी, मल्टी स्क्रीनिंग भी होगी, जो कि आप सभी को एक समय था मैंने दिखाया था बैनर में कि कैसा इसको बनाया जाएगा। ये देखिए यहाँ पे बड़े-बड़े खंभे जैसे लाइट भी लगाए गए हैं, जो कि अभी नहीं तैयार है। तैयार हो जाने के बाद यह घाट सबसे खूबसूरत देखने को लगेगा फ्रेंड्स। यहाँ पे काफ़ी अच्छी अनुभूति होगी आप सभी को। यहाँ से देखिए ट्रेन जाता हुआ कितना सुनहरा और कितना खूबसूरत लग रहा है। लेकिन यह एक्सपायरी डेट में हो जाने के बाद काफ़ी चिंता का विषय है, क्योंकि यह कब गिर जाए ये किसी को नहीं पता है। यानी इसकी जो लगभग सौ साल की अवधि थी वो क्रॉस हो चुकी है और इस घाट पर इसीलिए बीच में जगह छोड़ा जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर ब्रिज बनना तय है और पास भी हो चुका है। आप सभी के जानकारी के लिए बता दें कि यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा एक इंटर मॉडल स्टेशन बनाया जाएगा, जो कि काशी है। काशी रेलवे स्टेशन को काफ़ी डेवलप किया जाएगा। हवाई अड्डे और एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं यहाँ पे होंगी, जो कि धीरे-धीरे अभी से दिखने लग गया है। अभी घाटों का काम चल रहा है, तो आप सभी को बता दें कि अभी उसका काम शुरू होने में काफ़ी टाइम है, क्योंकि पास तो हो ही गया है लेकिन अभी ज़मीन पे नहीं उतर सका है। ज़मीन पे उतरने के बाद ही आप सभी को बता सकेंगे कि कब क्या कहाँ पर कैसे बनेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, बड़े-बड़े खंभे यहाँ पे लगाए गए हैं घाटों पे, जो कि तो दोस्तों अभी तो पूरी जानकारी मैं देना ही भूल गया, क्योंकि अभी तो ब्रिज के नीचे की जानकारी आप सभी को मिल चुकी है। और आप सभी को बता दें कि हमारे Khirkiya घाट पे बहुत ही नए-नए वर्क हो रहे हैं, जो कि आप सभी के सामने नज़र आ रहा है। आप सभी को बता दें मुलायम के मंदिर में मोदी जी का स्ट्राइक है, यानी जो भी आप सभी आएंगे Khirkiya घाट पे तो आप सभी को बेहद ही यूँ कहें तो बहुत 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 ज़्यादा ही खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे Khirkiya घाट के दीवारों पे मिस्त्री और लेबर की सहायता से, सीमेंट बालू की सहायता से यहाँ पर बहुत ही सुंदर खूबसूरत यहाँ पे कलाकृतियाँ उकेरी जा रही हैं जो कि श्री कृष्ण की है। और आप सभी को बता दें कि मोदी जी ने कैसे मुलायम सिंह के मंदिर पे स्ट्राइक की है। यहाँ पे मुलायम सिंह द्वारा जी द्वारा बनवाया गया था एक भव्य गोवर्धन धारी मंदिर जो कि राधा कृष्ण का है और उन्हीं के दीवारों पे प्रधानमंत्री जी द्वारा यहाँ पे देख सकते हैं गजब की कलाकृतियाँ बनवाई जा रही हैं। देखिए पूरे यूँ कहें तो कृष्ण जी की जितनी भी कलाएँ हैं, प्रतिभाएँ हैं, सभी चीज़ों को यहाँ पे सीमेंट बालू की सहायता से उकेर दिया गया है। और ये देख सकते हैं कि चारों तरफ का नज़ारा कैसा है और कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में। हम फिर से दिखाना चाहेंगे कि कैसे यहाँ पे पेड़ पौधे देखिए बनाए जा रहे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बनारस के भी कई ऐसी कलाकृतियाँ हैं जो कि इन मजदूरों की सहायता से बनाए जा रहे हैं। रंग रोगन के बाद काफ़ी खूबसूरत देखने में लग रहा है। जब आप खिरकिया घाट पे आएंगे, यानी जिस रास्ते से इंटर करेंगे, गाड़ी या फोर व्हीलर लेकर आना जाना रहेगा, उसी रास्ते पे ये बनाया जा रहा है। देख सकते हैं कि अभी-अभी कुछ दीवारें छूटी हुई हैं जो कि इन्हीं पेंटिंगों और मूर्तियों और यहाँ पे कलाकृतियों द्वारा दर्शाई गई हैं और यहाँ पर काफ़ी कुछ होने वाला है। ये देख सकते हैं फूड कोर्ट भी बनाया गया है, साथ ही साथ कई ज़रूरत की संबंधित दुकानें भी हैं, साथ ही साथ टॉयलेट बाथरूम हर एक चीज़ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे स्टेशन के साथ साथ और भी ऐसी फैसिलिटीज़ है कि जो घाट पे आ जाए वो अपना घर ही मान ले। यहाँ पे देखिए ऑटो रिक्शा यहाँ पे आकर, यानी टेंपो और कार यहाँ पे आकर आसानी से सीएनजी गैस भरवा सकते हैं, जो कि इस समय तिरसठ रुपये पर लीटर चल रहा है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, साथ में नोटिफिकेशन ऑल करें। Thanks for watching friends. Har Mahadev, keep support.